So hey everyone this is charon. तो आज आ, हम ओ एस सी पी प्लेलिस्ट को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो हम लिनक्स के साथ काफ़ी ज़्यादा टाइम बिताने वाले फ्यूचर में। तो लिनक्स के फाइल डायरेक्टरी समझना बहुत ही ज़रूरी हो सकता है। लिनक्स में क्या क्या फाइल्स होते हैं और उनके आप ऐसे समझ सकते हो उनके कितने फाइल फैमिली मेम्बर्स हैं, हमें उन्हें समझना पड़ेगा। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। तो खैर ये तो हमारा स्ट्रक्चर हो गया जो कि हम आज आ, सीखने वाले हैं। सो इसे देखने के लिए हम एक प्रैक्टिकल टर्मिनल भी रखेंगे जहाँ पे हम चीज़ों को वेरीफाई कर रहे होंगे इन सब चीज़ों में। सो, तो आइए एक छोटा सा डेफिनेशन देख लेते हैं। तो लिनक्स हर चीज़ों को ना एक हायरार्की ट्री लाइक स्ट्रक्चर में स्टोर करता है। तो आप जितने भी टूल्स को जानते हो वो सब एक सिंपल सा एक फोल्डर, एक फाइल है जो कि चीज़ों में कंटेंट हो, हो रखा है। तो आप कुछ भी एक्सेस करते हो तो वो फाइल एग्जीक्यूट होता है। तो ऐसा कुछ लिनक्स काम करता है और अलग अलग फोल्डर्स जो भी है वो हमारे रूट फोल्डर में रखे जाते हैं, जो कि उसका सिंबल होता है ये। और यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया है जिससे आपको एक अच्छा सा व्यू और इजीली आप समझ पाओगे। सो ये एक बेसिक सा इंट्रो था, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। और अब हम स्टार्ट करते हैं इन directories के तरफ। तो सबसे पहले हमारा आता है रूट डायरेक्टरी, जो ये डायरेक्टरी इसके पीछे कुछ नहीं, यहीं से सब कुछ स्टार्ट होता है। इसके अंदर ही सारे लिनक्स के फाइल स्टोर हुए रह, रहते हैं। और ये यहाँ पे छेड़छाड़ करने के लिए आपको रूट परमिशन चाहिए। तो हम तो फ़िलहाल लोकल यूज़र में है, जो कि हम छेड़छाड़ नहीं करने वाले, सिर्फ रीड करने वाले फाइल्स को। सो आइए हम देखेंगे सबसे पहले बिन डायरेक्टरी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एक फॉरवर्ड स्लैश है वो हमें बताता है हम रूट फोल्डर में। वेरीफाई करने के लिए मैं पी डब्ल्यू डी करता हूँ और यहाँ पे बता रहा है हम कहाँ पे। तो सबसे पहले मैं एल एस कर देता हूँ और यहाँ पे कुछ फाइल्स है, आपको कुछ कुछ फाइल्स इग्नोर करने जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किए, वो एक कॉमन फाइल्स मतलब आप वो एक बेसिक्स फाइल समझ सकते हो, जैसे कि ये लाइब्रेरी 32 बिट, लाइब्रेरी 64 बिट और बाकी जो भी मेन मेन है वो मैंने कवर किया है। सो, सबसे पहले हम आएंगे बिन फोल्डर में। So what is a bin? Bin को हम कहेंगे इसेंशियल यूज़र बाइनरीज, जो कि हमारे सिस्टम uh, को बेसिकली स्मॉल स्मॉल चीज़ों में जो भी हम रन करते उनके लाइब्रेरीज़ को कंटेन करता है। फॉर एग्जांपल हम यूज़ करते L S command, C P, move या फिर कैट कमांड। मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कमांड uh, क्या होते हैं, मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियोज़ में कवर कर लिया है। सो मैं ये कहूँ सिंपल सी चीज़ों को रन करने के लिए हमें जो फाइल चाहिए वो हमारे बाइनरी फाइल में होता है। तो मैं चलता हूँ बाइनरी फाइल में आपको ओवरव्यू देने के लिए छोटा सा। तो ये सारे हमारे फाइल्स है जो कि हम यूज़ करते हैं। ये विम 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 को तो आप जानते ही होंगे जिससे हम फ़ाइल वगैरह एडिट करते हैं। और यहाँ पे कई सारे जो कि मुझे भी नहीं पता। और टेल टेल हम यूज़ करते फ़ाइल को कंटेंट को व्यू करने के लिए। टीसीपी डंप है जो कि एक नेटवर्किंग टूल है। और फिर एस एस एच जो कि हम सिक्योर शेल ट्रांसफ़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और भी जितने भी इसमें बेसिक्स जो कि टूल्स होते हैं वो इसमें हैं। सो आई होप आप अभी तक ये समझ गए हो कि बाइनरी फाइल किस लिए हम रखते हैं लिनक्स में। तो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, हम लिनक्स में ये सब चीज़ों को हम directories कहते हैं और विंडोज़ में फोल्डर्स कहते हैं, तो आप कंफ्यूज मत होना। तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, अगर आप जी आई मोड में देखोगे तो ये कुछ ऐसा दिखता है। आपको ज़रूरी नहीं है कि आप एज अ टर्मिनल से ही समझो फाइल्स को। तो ये हमारे वही फाइल्स है जो वहाँ पे लोकेट हो रहे होते हैं। अब हम चलते हैं बूट की तरफ। बूट आप ऐसा अंदाज़ा लगा सकते हो जब आपके सिस्टम्स टर्न ऑन होते हैं उसे चालू करने के लिए कुछ फाइल्स लगते हैं, उसे हम कहते हैं बूट लोडर्स फाइल्स। जब आप सिस्टम्स को लोड करते हैं तो आपके कर्नल, रैम डिस्क या फिर कुछ मेन फाइल रहते हैं जो कि हमें रिक्वायरमेंट होती है अपने सिस्टम को ऑन करने के लिए, वो सब इसमें रखे जाते हैं। तो हम इसमें चलते हैं और सो, फ़िलहाल तो मेरे पास बूट लोडर में कोई भी फ़ाइल नहीं है क्योंकि आ, मैं इसे कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम में नहीं चला रहा हूँ। मैं डब्ल्यू एस एल इंस्टॉल करके इसको चला रहा हूँ। अगर आपको ये जानना है ये मैंने कैसे किया तो आपको एक पिछली वीडियो देखनी पड़ेगी, बहुत ही छोटी वीडियो। आप भी आप अपने टर्मिनल में लिनक्स को यूज़ कर सकते हो विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम। लेकिन आपके केसेस में अगर आप वर्चुअल मशीन या फिर डुअल बूटिंग वगैरह कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे होगे तो इसमें कई सारे फाइल कंटेंट रखे होंगे। सो, इससे कंपेयर मत करना कि इसमें कैसे नहीं है। तो आप ये समझ गए, ओके। जैसे कि बूट लोडर में ये भी आता है ग्रब बूट बूट लोडर। जब आप आपने कई बार लिनक्स इंस्टॉल किया होगा तो आपके साथ ऐसा हुआ होगा लिनक्स क्रैश हो जाता है मेनली ग्रब बूट लोडर की वजह से। सो, वो फाइल्स जो रहते हैं वो इसी में स्टोर किए जाते हैं। तो अब बात करते हैं हम डिवाइस फाइल्स के बारे में जो कि हम फॉरवर्ड स्लैश डेव से डिनोट करते हैं। उसे मैं दिखाने के लिए तो आप यहाँ पे देख सकते हो डेव फाइल है। तो इसमें हमारे ड्राइवर्स इंस्टॉल रखे होते हैं जो कि हमारे फॉर एग्जांपल आपका माउस है तो माउस डायरेक्टली हम यूज़ नहीं कर सकते जब तक कोई बीच में इंटरप्रेटर ना हो जो कि हमारे हार्डवेयर को हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम से कनेक्ट करे, उसे ही हम ड्राइवर्स कहते हैं। तो वो सारी फाइल्स इसमें रखे जाते हैं। तो हम चलते हैं इसके अंदर और करते हैं हम एल एस। तो यहाँ पे हमारे पास कई सारे फाइल्स है।
जो कि बस जो कि हमारे नेटवर्क डेटा ट्रांसफ़र के लिए काम आता है। डिस्क हो गया, कोर हो गया, यहाँ पे और भी कई सारे, जो फ़िलहाल तो मुझे इतने सारे चीज़ों का कोई भी पता नहीं है। इनमें से मोस्ट ऑफ द फाइल्स मुझे सी के लग रहे। तो आप एक बेसिक सा ये समझ सकते हो, हमारा डे फाइल ड्राइवर्स को कंटेन करता है, जो कि फॉर एग्जांपल यूएसबी ड्राइवर या फिर सीडी रोम या फिर प्रिंटर्स के ड्राइवर वो यहीं पे स्टोर करता है। तो अब बात करते हैं हम ईटीसी के बारे में। सो, हमारा ईटीसी फोल्डर एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल कहलाता है। तो ये कंटेन करता है आ, कुछ configuration file just like system application जो भी हम इंस्टॉल करते हैं, और नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन की यूज़र अकाउंट्स के या फिर वाइड कॉन्फ़िगरेशन जो कि हमारे सिस्टम्स के रहते वो कंटेन करता है। तो ज़्यादा हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे, इसके अंदर चलेंगे और करते हम एल एस। तो यहाँ पे आ, हमें कई सारे फोल्डर्स दिख रहे हैं जो कि सारे के सारे हमारे कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स है। जैसे कि हम कोई भी अकाउंट मैनेज ये क्रिएट करते हैं वो सारी डिटेल्स यहीं पे क्रिएट होते हैं ईटीसी फोल्डर में। या फिर वो हमारा पासवर्ड हो गया, शेडो हो गया। तो मैं एक मुझे एक छोटा सा चीज़ याद आया जिससे मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। जो कि आप देख रहे हैं, मैं एक फ़ाइल को देखने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि ईटीसी के अंदर है, वो कहलाता है पासवर्ड, और मैं करता हूँ एंटर। तो ये हमारे यूज़र मैनेजमेंट है, हमारे अकाउंट में जितने भी यूज़र्स है वो उनकी डिटेल्स कैरी करता है। जैसे कि एक रूट यूज़र होता है और उसके ऊपर पासवर्ड सेट है जो कि एक्स से डिनोट किया जा रहा है, और उस पासवर्ड को देखने के लिए हमें शेडो में जाना पड़ेगा, ईटीसी शेडो में। और फिर ये जिसका डिफ़ॉल्ट शेल होगा बिन बैश। तो ऐसे ही हमारा charon का यहाँ पे रहा, जो कि रूट यूज़र नहीं है, थाउजेंड से डिनोट की जा रही है उसकी आईडी। यहाँ पे मैं वेरीफाई करवा देता हूँ आईडी। तो यहाँ पे हमारी आईडी है वन थाउजेंड, जैसे कि इस फाइल में था। तो आई होप आपको ईटीसी ये समझ में आ, आ गया होगा, कॉन्फ़िगरेशन फाइल को स्टोर करता है। तो अब चलते हैं हमारे प्यारे फाइल के ऊपर जो कि कहलाता है होम। तो इसके नाम से ही आप लोग पता लगा सकते हो ये फाइल क्या है, जो कि हमारे यूज़र के डेटा, मतलब यूज़र से रिलेटेड जो भी बेसिक्स रहते हैं वो यहीं पे स्टोर किए जाते हैं। जैसे कि हमारा यूज़र हो गया charon, तो charon के सारे जो भी एक बेसिक्स ये रहेगा फाइल charon से रिलेटेड, वो यहीं पे स्टोर किए जाते हैं। इसे एक्सप्लेन करने के लिए मैं ऐसा दूंगा जैसे कि हमारा विंडोज़ का डेस्कटॉप वगैरह होता है, वो सारे चीज़ें जैसे कि डेस्कटॉप, वीडियो, पिक्चर्स, वो सब इन्हीं के ऊपर स्टोर की जाती है। हम जैसे ही लॉगिन होते हैं वो यहीं पे आते हैं। जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, हम चलते हैं रूट फोल्डर में।
तो अगर हम सी डी और ये थोड़ा सा जो करली पता नहीं इस करली को क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, और मैं इसे एंटर करता हूँ तो हम लैंड हो गए हमारे होम डायरेक्टरी में, जो कि हम करेंगे होम charon, जो कि हमारे यूज़र। इसका फ़ायदा ये होता है कई बार कि हमारे पास कितने भी यूज़र्स हो हमारे लिनक्स में, वो उन सब के ऐसे नाम बनते जाएंगे। फ़िलहाल तो मेरे पास एक ही यूज़र है charon, यहाँ पे और भी रहेंगे, यहाँ पे उनके नाम बनते जाएंगे और वो जो भी करेंगे वो ना ही charon देख पाएगा ना ही कोई और, जो यूज़र है जिसने वो चीज़ क्रिएट की है वही देख पाएगा और ये परमिशन नहीं मिलता। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है हमारे लिए। तो अब बढ़ते हम अपने अगले कदम की तरफ। तो हम जाएंगे और वापस से रूट में एल एस करेंगे और अब हम बात करेंगे लिब के बारे में, जो कि है इसेंशियल शेयर्ड लाइब्रेरीज़। तो ये डायरेक्टरी कंटेन करता है जो भी शेयर्ड लाइब्रेरीज है रिक्वायर्ड होता है, जैसे कि हमारा सिस्टम बाइनरी हो गया या फिर अदर एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट्स जो भी है वो इस लाइब्रेरी में रखा जाता है। तो हम चलते हैं इस फोल्डर में और करते हैं एल एस। तो यहाँ पे हमारे सिस्टम के जो भी लाइब्रेरीज रिक्वायरमेंट्स है वो ये हमारा डायरेक्टरी हैंडल करता है, जैसे कि ओपन एस एस एच हो गया, और जो हमारा मैनुअल पेज होता है, जैसे कि हम किसी चीज़ को डिटेल में जानने की कोशिश करते किसी टूल को, तो हम मैन कमांड यूज़ करते हैं। ये लाइब्रेरीज सिस्टम में रन करने के लिए फोल्डर्स को बहुत इम्पोर्टेंस रखता है। और अगले फाइल की तरफ हम चलते हैं जो कि है मीडिया। तो इसमें आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, मीडिया एक नॉर्मल सा फोल्डर है। एक मिनट, मैं इसे जो हमारे रिमूवेबल मीडियाज़ होते हैं उनके सिस्टम्स ये हमारा फोल्डर्स हैंडल करता है। जैसे कि रिमूवेबल मीडिया मेरा मतलब यू एस बी ड्राइवर्स हो गया, सी डी रोम हो गया या फिर डी वी डी, इस टाइप के जो भी मीडिया रहते हैं वो इस फोल्डर से में स्टोर होते हैं। तो फ़िलहाल मेरे पास तो कोई भी ऐसा कुछ नहीं है, तो यहाँ पे एम्प्टी दिखा रहा है, मैं एल एस कर रहा हूँ फिर भी। तो इसके बाद मैं बताना चाहूँगा मीडिया से रिलेटेड माउंट के बारे में। तो हम करते हैं एम एन टी और एल एस करते हैं। तो यहाँ पे हमें कुछ ये फोल्डर्स मिल रहे हैं जो कि हमारे माउंट होने के बाद के जो भी फोल्डर्स है वह यहाँ पे रखे जाते हैं। तो जब भी हम कोई भी चीज़ को माउंट करते हैं, हमारे सिस्टम को यूज़ किया जाता है, तो वो माउंट होने के बाद यहाँ पे स्टोर किया जाता है। फॉर एग्जांपल कोई भी डीवीडी या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जो कि हम माउंट करते हैं तो यहाँ पे रखी जाती है। जैसे कि मेरा ये डब्ल्यू एस एल का फोल्डर यहाँ पे है, यहाँ पे सिर्फ डीवीडी और कुछ फोल्डर्स ही नहीं, यहाँ पे नेटवर्क File System भी रखे जाते हैं या फिर अलग हार्ड ड्राइव्स की डिटेल्स जो कि माउंट होने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये एक छोटा सा ही फोल्डर था और मैं चलता हूँ बाहर और अब हम एक्सप्लेन करेंगे ओ पी टी के बारे में, ऑप्ट के बारे में। तो मैं पहले इस एल एस कर लेता हूँ और फिर चलते हैं हम ओ पी टी के अंदर और एल एस करता हूँ। इसके अंदर भी मेरे पास कुछ नहीं है, तो let me explain O P T है क्या।
तो एज़ मैं बता दूँ, मैं उबंटू रन कर रहा हूँ सबको पता होगा बहुत लाइट वेट सिस्टम होता है। तो इसमें ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें इंस्टॉल नहीं आते, बहुत सारे क्या ऑलमोस्ट आती ही नहीं है। तो जो भी हमारे ऑप्शनल सॉफ्टवेयर्स रहते हैं, जैसे कि हमें विंडोज़ एकदम नया नया इंस्टॉल करके मिलता है, उसमें प्रीमियर प्रो थोड़ी ना होता है, या फिर उसमें operating system I mean virtual machine के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर वर्चुअल मशीन ही नहीं होता। तो ये जो भी बाहर के सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल होने के बाद हम ऑप्ट में रखते हैं। फ़िलहाल मैंने तो कुछ इंस्टॉल नहीं किया है उबंटू में, सो ये पूरा खाली है। आगे से आप कोई भी चीज़ इंस्टॉल करो तो आप इस ऑप्ट फोल्डर को देख सकते हो, उसमें क्या क्या रखे हैं। मेरे पास तो यहाँ पे कुछ नहीं है। Even you can say opt as a system package manager. तो अब हम चलते हैं प्रॉक की तरफ, जो कि यहाँ पे हमारे फाइल, यहाँ पे भी थोड़ा फोकस किया करो। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ बैक और L S C D proc करते हैं एल एस। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ फोल्डर्स है। लेट मी एक्सप्लेन ये किस चीज़ के, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये वाली। यहाँ पे फोकस कीजिए टर्मिनल पे। तो प्रॉक नॉर्मल आप ये समझो प्रोसेस इंफॉर्मेशन, प्रोसेस से आप ये समझ गए होगे सीपीयू। तो so let me explain this directory. ये डायरेक्टरी कंटेन करता है वर्चुअल फाइल्स को, जो कि प्रोवाइड करते हैं information about system and running processes. जैसे हम टास्क मैनेजर विंडोज़ में खोलते हैं वैसे ही इसमें डिटेल्स रखी जाती हैं। मॉनिटर्स या फिर सीपीयूज़, यहाँ पे हमारे प्रोसेस आईडीज़ दिख रहे हैं, जो कि जब भी कोई भी प्रोसेस रन हो रहा होता है तो उन्हें एक आईडीज़ दी जाती है, जो कि यहाँ पे एक फ़ोल्डर क्रिएट करके वो प्रोसेस आईडी इसमें रन होती है। इनसे छेड़छाड़ तो बिल्कुल ही मत करना, क्रैश हो सकता है सिस्टम आपका। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं कैट वर्जन करता हूँ, तो यहाँ पे हमारे लिनक्स के वर्जन्स के बारे में यहाँ पे डिटेल्स है। तो आप जो भी चीज़ें यूज़ करते हो ना वो सारे फोल्डर्स में, जैसे कि मैंने वर्जन्स निकाला इससे कैट वर्जन, जो कि यहाँ पे ये फोल्डर है। सो अब चलते हैं हम रूट की तरफ। तो रूट आप ऑलमोस्ट जानते ही होगे, तो मैं सीधा रूट में चलता हूँ, फिर एक्सप्लेन करता हूँ रूट। ओके, परमिशन डिनाइड, क्योंकि मैं एक नॉर्मल यूज़र हूँ। रूट में जाने के लिए मुझे एक सुपर यूज़र की पावर चाहिए। सो चलते हम सुपर यूज़र में। तो हम रूट यूज़र में आ गए। ये सिंबल देख सकते हो, जो डॉलर होता है एक नॉर्मल यूज़र का रहता है और हैशटैग एक रूट यूज़र का होता है। तो जैसे कि मैं सही हूँगा तो मैं ऑलरेडी रूट में हूँगा, क्योंकि हम जैसे ही रूट को एक्सेस करते हैं वहाँ पे ऑलरेडी शेल सेट होता है कि जब भी रूट आए वो कहाँ पे लैंड हो। तो मैं बैक चलता हूँ तो ये मैं रूट फोल्डर में ही आ गया और अब मैं रूट में जाने की कोशिश करूँगा तो मैं चला जाऊँगा, क्योंकि मैं रूट यूज़र हूँ। तो इसमें हमारा जो भी रूट यूज़र रहता है वो सारे पर्सनल काम करने के लिए वो उनके लिए ये एक फ़ोल्डर बना है। तो मोस्ट द टाइम ये मत कंफ्यूज होना, ये रूट है और इसे भी हम रूट के देते हैं तो कंफ्यूज मत आना। ये रूट वाला फोल्डर हमारे रूट यूज़र्स के लिए है और ये जो मेन रूट है वो हमारे सारे फोल्डर्स को कंटेन करता है। तो मैं वापस से तो मैं वापस से नॉर्मल यूज़र बन जाता हूँ। मैं नहीं चाहता एक्सप्लेन करते वक्त मैं कुछ गड़बड़ कर दूँ और मेरे सिस्टम क्रैश हो जाए। तो मैं यहाँ से थोड़ा सेटअप चेंज करना चाहूँगा क्योंकि हम आगे जा चुके हैं और ये हमारे कुछ चीज़ों को हाइड कर रहा है टर्मिनल। तो मैं अब ऐसा रखता हूँ ताकि मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊँ। तो हमने बात कर लिया रूट यूज़र के बारे में। तो अब बात करते हैं हम एस बिन के बारे में। तो ये होती है सिस्टम बाइनरीज जो कि कंटेन करते हैं हमारे वो बाइनरीज को जो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर को रन करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि एफ डी हो गया या फिर आईपी टेबल्स। हम चलते हैं पहले इसके अंदर, फिर एक्सप्लेन करेंगे बाकी की चीज़ें। तो यहाँ पे हमारे सिस्टम जो भी एडमिनिस्ट्रेटर है वो उसे यूज़ करने के लिए, तो मैं करता हूँ कैट आईपी टेबल जो कि लिनक्स के फायरवॉल्स में से एक है। क्या गलती कर रहा हूँ? ओके, कैट आईपी टेबल्स। तो मैं इस फाइल को अच्छे से रीड नहीं कर पा रहा हूँ। तो आप नॉर्मली यही समझ सकते हो, हमारा एस बिन सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर जो भी टास्क होते हैं उन्हें ये कंटेन करता है। एक बार मैं ट्राई करता हूँ। तो ये हमारे आईपी टेबल्स को कैसे यूज़ करना है वो दिखा रहा है। तो ये फायरवॉल्स होते हैं, हमें सिस्टम में किस चीज़ों को अलाउ करना है, किस चीज़ों को डिनाई करना है, इसलिए हम यूज़ करते हैं। तो और भी ऐसे कई सारे फाइल्स होते हैं इसके अंदर जो कि एस बिन कंटेन करता है। तो हम इससे बाहर आते हैं और अब बढ़ते हैं हम एस आर वी की तरफ, जो कि है सर्विस डेटा। तो सर्विस डेटा ये इंटरेस्टिंग चीज़ लगेगी आपको, क्योंकि जैसे कि हम एफ टी पी हो गया, एस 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 एच हो गया, जो कि हमारा सर्विसेज को रन करता है, एच एच टी टी पी, ये सब इसके अंदर आ, होता है। तो हम चलते हैं C D S R V, sorry C D S R V और करते हैं एल एस। तो यहाँ पे इसमें भी मेरे पास कुछ नहीं है आपको दिखाने के लिए, I am so sorry. तो यहाँ पे एफ टी पी हो गया और फिर एच टी टी पी, जो भी सर्विसेज हम रन करते हैं वो यहाँ से ऑपरेट होती है, इस फोल्डर्स में रखी जाती है। तो आगे हम बढ़ते हैं टेम्प की तरफ। ये ये नॉर्मल सा एक फोल्डर है। एक मिनट मैं रूट में चला जाता हूँ, L S C D temp.
तो यहाँ पे मैंने टी ई एम लिखा है, एक्चुअली वो टी एम पी है। तो जब भी हम सिस्टम में काम कर रहे होते हैं, हमें एक ऐसा फोल्डर चाहिए रहता है जिसमें हम चीज़ें तो स्टोर करें लेकिन वो लॉन्ग टाइम के लिए ना हो। जैसे कि हम सी टी एफ सॉल्व कर रहे हैं और सी टी एफ से रिलेटेड कुछ डिटेल हमें चाहिए लेकिन वो सिर्फ अभी के लिए चाहिए। हम चाहते हैं हमारा सिस्टम जब बंद होकर चालू हो तो वो डिटेल्स को ना रखे, डिलीट कर दे। तो एक बार इसमें स्टोर करने के बाद और सिस्टम हम बंद करके चालू कर देंगे तो इसमें कुछ नहीं रहेगा। और ये सब चीज़ें इन्हें प्लीज़ डिलीट मत करना, ये सिस्टम को रन कर रहे होंगे या फिर ये कुछ सर्विसेज को कैरी करते हैं, अगर आप इन्हें डिलीट करोगे तो सिस्टम में दिक्कत आ सकती है या फिर क्रैश हो सकता है। सो छेड़छाड़ प्लीज़ मत करना, ज़्यादा नहीं, अब थोड़ा सा ही रह गया है, तो आप थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, मैं एक्सप्लेन करता हूँ। और अब हम बात करेंगे यूज़र के बारे में। तो हम चलते हैं यूज़र में एल एस और अब हम करेंगे सी डी यू एस आर। तो लेट मी एक्सप्लेन कि ये क्या होता है। सो, हमारा user normally user binaries and libraries जो कि यूज़र डायरेक्टरी कंटेन करता है हमारे बाइनरीज और लाइब्रेरीज को सिस्टम के लिए, सच एज सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर या फिर टूल्स या फिर डेवलपमेंट ऑफ लाइब्रेरीज। सो यहाँ पे यहाँ पे सी डी हम बिन करते हैं और एल एस करते हैं तो हमारी यूज़र की जो बिन्स और टूल्स होते हैं वो यहाँ से ऑपरेट की जाती है। तो यहाँ पे कई सारे जो कि मैं स्क्रॉल भी नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं यहाँ से स्क्रॉल करूँगा इन्हें और कुछ चीज़ें अब मैं देखता हूँ अगर कुछ ऐसा दिखता है जिसे मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ। सो यहाँ पे क्लियर कमांड है जो कि हम यूज़ करते चीज़ों को क्लियर करने के लिए, कॉपी है और भी ऐसे कई सारे कट है, कर्ल है जो कि हम वेबसाइट से कुछ डाउनलोड करने के लिए यूज़ की जाती है। हमारे जो भी टूल्स होते हैं वो यहाँ से ऑपरेट हो रहे होते हैं। तो हम चलते हैं अपने रूट फोल्डर में और करते हैं एल एस। अब बात करेंगे हम वेरिएबल डेटा के बारे में जो कि है वेर। तो वेरिएबल्स क्या होते हैं ये तो आपको पता होगा, कोई भी चीज़ें एलिमेंट्स को हमें स्टोर करना हो तो हमें वेरिएबल्स क्रिएट करना पड़ता है। तो हम चलते हैं सी डी वेर में और करते हैं एल एस। तो यहाँ पे जो भी हमारा वेरिएबल्स है यहाँ से रन होते हैं, जो कि हमारा बैकअप्स है और बैकअप्स जो भी हम चीज़ों को बैकअप करने के लिए रखे जाते हैं, और कैशे जो कि मेमोरी चेंजेस हमेशा कर रही होती है, और कुछ चीज़ें हमें लॉक करके रखनी पड़ती है जो कि सिस्टम को रन कर रही होती है और उससे छेड़छाड़ नहीं करना। तो यहाँ पे और लॉग्स जो भी सिस्टम में लॉग्स होते हैं, कौन कौन यूज़र एक्सेस कर रहे हैं सिस्टम को, वो यहाँ पे स्टोर की जाती है। तो वेरिएबल ऐसे चीज़ों को कंटेन करता है, variable data of system such as logs, mail box या फिर स्पूल फाइल्स। सो ये है हमारे वीडियो की लास्ट फाइल जो कि है सिस। तो अब चलते हैं हम रूट फोल्डर में और एल एस करेंगे और सी डी करेंगे सिस में और कर गए हम एंटर। तो इसमें आपको ये चीज़ें देख के समझ आ रही होगी कि इसमें क्या है। तो let me explain the things.
सोर्सेज जो डायरेक्टरी है वो लिनक्स के वर्चुअल File System को स्टोर करता है, जो कि हमें प्रोवाइड करता है इंटरेक्टिव कर्नल या फिर एक्सेस इंफॉर्मेशन हमारे डिवाइस के बारे में, जैसे कि कर्नल पैरामीटर या फिर और भी कोई सिस्टम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो कि आप यहाँ देख पा रहे हो, जो कि हम चलते हैं सी डी कर्नल और करते हैं एल एस, तो यहाँ पे हमें कर्नल से रिलेटेड डिटेल्स दिख रहे हैं। तो हमारे लिनक्स का जो भी कर्नल डिटेल्स है वो यहाँ पे है। Let me explore more things. तो हमारे ये सी पी यूज़ के भी डिटेल्स को रखता है, जो कि हम चलते हैं सी डी सी पी यू में और एक्सप्लोर करेंगे। तो ये और ज़्यादा कुछ नहीं, हमारे मेन प्रोसेसेस या फिर सी पी यूज़, ड्राइवर्स और कर्नल फर्मवेयर्स को स्टोर करता है, जो कि हमारे पूरे सिस्टम को रन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो आई होप आपको आज की वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी और मैंने बहुत ही ऊपर ऊपर से समझाया ताकि आपको ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो। और ऐसा नहीं कि सिर्फ यही फाइल्स है, इन फाइल्स के अंदर भी और भी सब फाइल्स है जो कि हम अगर पॉसिबल हुआ तो फ्यूचर्स के वीडियोस में एक्सप्लेन करना चाहेंगे, क्योंकि सिर्फ लिनक्स इन फाइलों से रन नहीं होती, इनके अंदर भी जो सब फाइल्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट्स होते हैं। सो आई होप आपको एक लिनक्स फाइल डायरेक्टरी का बेसिक नॉलेज तो मिल गया होगा। So please let me know in the comment how was the video, और I will say आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।